स्टूडेंट, स्वागत है आपका ok biology में। आज की इस वीडियो से हमें अपने कक्षा बारह के एनसीईआरटी सिलेबस का सेकंड चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं। इस सेकंड चैप्टर का नाम है पुष्पी पादपों में लैंगिक जनन। जो पुष्पी पादप होते हैं अर्थात आवृतबीजी और अनावृतबीजी, उसमें लैंगिक जनन। और उसमें से केवल अपन इस किताब में अपने चैप्टर में केवल आवृतबीजी जो पादप होते हैं उनमें लैंगिक जनन का पूरी प्रक्रिया का अध्ययन करने वाले हैं। तो आपके सिलेबस में केवल आवृतबीजी जो पौधे होते हैं, एंजियोस्पर्म पौधे होते हैं, उनमें किस तरह से लैंगिक जनन होता है वो प्रक्रिया अपन पढ़ने वाले हैं। तो ये बोर्ड परीक्षा में चार नंबर का लेसन है, महत्वपूर्ण पार्ट है और बहुत ही ईजी एक लेसन है। तो देखिए अपने इसे स्टार्ट करते हैं। तो जो सेकंड चैप्टर है, इससे पहले जो अपने फर्स्ट चैप्टर था वो हमने छः उसके वीडियो बनाकर कंप्लीट कर लिया है। आप उसको प्लेलिस्ट में जाकर कक्षा बारह N C R biology N C R T की जो हेडलाइन है उसमें देखकर आपको जो छः वीडियो बनाए हुए हैं उनको आप देखकर फर्स्ट चैप्टर को समझ सकते हैं। तो चलिए फटाफट अपन चालू करते हैं अपना दूसरा अध्याय जिसका नाम है पुष्पी पादपों में लैंगिक प्रजनन। अभी जो भी स्टूडेंट अपने चैनल पर नए हैं वो अपने चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि biology का जो लेटेस्ट वीडियो है आपको उसका नोटिफिकेशन प्राप्त हो जाए। आपको पिछले जितने भी कुछ वीडियो देखने हैं आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हो और उस वीडियो की आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स यानी जो हेडलाइन होती है उस हेडलाइन के ठीक सामने आपको एक एरो का चिन्ह दिखेगा, उसको आप ओपन करके pdf डाउनलोड कर सकते हैं। तो देखिए चलते हैं अपने पुष्प के। तो इस वीडियो में हम केवल पुष्प के बारे में पढ़ते हैं क्योंकि पुष्प को समझना बहुत ज़रूरी है। पुष्प को समझे बिना हम इस पाठ को नहीं समझ पाएंगे। हालांकि पुष्प की संरचना आपने कक्षा ग्यारह के अंदर पढ़ी है, फिर भी अपने एक बार पुष्प की संरचना को बना के आपको पूरा पुष्प का जो कितने अंग होते हैं, कौन कौन से चक्कर होते हैं, किस तरह से अपन को अध्ययन करना है वो पढ़ेंगे। तो देखिए सबसे पहले पुष्प होता क्या है। तो पुष्प देखिए एक रूपांतरित प्ररोह होता है, ये इसकी डेफिनेशन है। एक मॉडिफाइड एक ये आपका सूट होता है, मॉडिफाइड सूट होता है, क्योंकि जैसे ही पौधा कायिक वृद्धि करता रहता है और एक समय ऐसा आता है कि जो परो है वो ही पुष्प में रूपांतरित हो जाता है। तो हम ये कहते हैं कि जो हमारे पुष्प होते हैं वो रूपांतरित परो है जो पादप के जनन के रूप में कार्य करता है। तो अपन एक प्रारूपिक पुष्प का चित्र बना के देखते हैं। प्रारूपिक पुष्प का चित्र, प्रारूपिक पुष्प का चित्र है कि जो हम नॉर्मली जो डायग्राम बनाते हैं पुष्प का वो कैसा बनाते हैं। तो देखिए पुष्प में होता क्या है। तो सबसे पहले अपन पुष्प का चित्र बनाते हैं। तो पुष्प में देखिए सबसे पहले पुष्प जिस टहनी से लगा होता है उसी उस वो उस टहनी से पुष्प है एक डंठल के द्वारा जुड़ा रहता है। उस डंठल को हम कहते हैं पुष्प वृंत। जैसे ये इस टहनी से जुड़ा हुआ है तो इसे स्ट्रक्चर को, जिस संरचना से पुष्प है वो शाखा से या टहनी से जुड़ा होता है, उसको हम कहते हैं पुष्प वृंत, या इसको अंग्रेजी में बोले तो इसको पेडिकल बोलते हैं अपन, पुष्प वृंत। ये पुष्प वृंत होता क्या है कि इसका जो शीर्ष भाग है, थोड़ा सा जो इसका ऊपरी भाग है वो फुला हुआ रहता है या है फैला हुआ रहता है। तो ये जैसे उसका ऊपरी भाग है वो इस तरह से फैला हुआ है, इस भाग को हम कहेंगे, ये भाग फैलकर इस तरह से बन फैला हुआ रहता है। इस पार्ट को हम कहेंगे जो फैला हुआ भाग है, पुष्प वृंत का जो ऊपरी भाग है वो फैला हुआ रहता है, उस भाग को हम कहते हैं पुष्पासन। क्या कहेंगे इसको? पुष्पासन, या इसको अंग्रेजी में हम कह देंगे थैलेमस, इसको हम थैलेमस कह देंगे। अब इस थैलेमस पर ही पुष्पासन, जैसे पुष्प का आसन है, इस पर पुष्प के सभी पुष्पपत्र लगे हुए होते हैं। तो सबसे पहले देखिए अपन देखते हैं इसके ऊपर, जैसे सबसे पहले अपन बना लेते हैं अंडाशय को, जायांग को, इसको तो देखिए ये बीच में एक नलिकानुमा संरचना लिए हुए जो ऊपर से खुरदरी होती है और इस तरह से नीचे से फूली हुई रहती है। तो ये संरचना ये इससे लगी हुई है, ये पुष्प का मादा भाग होगा। यहाँ से इसके नीचे से पत्ती जैसी हरे रंग की संरचनाएं निकलेगी, जिनको हम बाह्यदल कहते हैं। ये जैसे बाह्यदल निकल रहे हैं, ये जैसे बाह्यदल है ये, और इसके अंदर से निकलेंगे रंगीन कलर्ड, जिनको अपन दल कहते हैं। क्या कहते हैं उनको? अपन दल कहेंगे। तो इस तरह से आप उसको बना सकते हो, ये कलर्ड होते हैं। फिर इसके अंदर होगा बहुत ही महत्वपूर्ण नर भाग पुष्प का, जिसमें एक तंतुनुमा होगा और उसके ऊपर एक गुंडी सी लगी रहेगी, जिसको अपन परागकोश कहेंगे। इस तरह से ये संरचनाएं होंगी इसके अंदर। तो ये एक हमारा प्रारूपिक पुष्प की संरचना है। देखिए इस तरह से हमारा एक प्रारूपिक पुष्प है। तो अपन सबसे पहले इनको देख लेते हैं। तो ये हो गया इसका पुष्पासन, और ये जो आप देख रहे हो, ये जो पतली सबसे नीचे जो हरे रंग की संरचनाएं होती है, इनको हम कहते हैं, ये जो आप देख रहे हो, इन सबको मिलाकर अपन कहेंगे bahiye dal punj. क्या कहेंगे? बाह्यदल, या केवल अपन इसको एक बार तो बाह्यदल ही लिख देते हैं, बाह्यदल।
जैसे ये एक, ये अकेला है, सिंगल है, तो इसको हम क्या कह देंगे? बाह्यदल। बाह्यदल जो सबसे बाहर होता है इसको अंग्रेजी में अपन सेपल भी बोलते हैं। क्या वो बोलते हैं? सेपल। और सभी बाह्य दलों को मिलाकर क्या कहते हैं? bahiye dal punj। सभी बाह्य दलों को मिलाकर क्या कह देंगे? बाह्य दल पुंज। और बाह्य दल पुंज को हम कैसे लिखते हैं? बाह्य दल पुंज को हम लिखते हैं कैलिक्स, अंग्रेजी में लिखते हैं इसको कैलिक्स। और हमने ग्यारहवीं के अंदर पढ़ा था, इसको हमने किससे रिप्रेजेंट किया था? कैसे इसको हमने प्रदर्शित किया था। जब हमने पुष्प सूत्र लिखा था तो हमने इसको कैसे इसको रिप्रेजेंट किया था। तो ये बाह्य दल होते हैं, इनकी संख्या चार भी हो सकती है तो पाँच भी हो सकती है। और इन सबको मिलाकर तो हम कह देंगे बाह्य दल पुंज, यानी पुंज बन गया एक। और इसका एक सदस्य क्या कहलाएगा? बाह्य दल कहलाएगा, जिसको सेपल कहते हैं। और सबको मिलाकर बाह्य दल पुंज कहते हैं। इसको कैलिक्स या कैसे अपन प्रेजेंट करेंगे। ये देखिए, ये जो बाह्य दल पुंज होते हैं ये सामान्यतः प्राय हरे रंग के होते हैं, हरे रंग के होते हैं। और इनका मुख्य कार्य होता है एक तो प्रकाश संश्लेषण करना। क्या हो जाएगा इनका मुख्य कार्य? प्रकाश संश्लेषण करना। एक तो काम इसका ये हो जाएगा, और दूसरा काम हो जाएगा जो अंदरूनी जो अंग होते हैं उनकी सुरक्षा, अंदरूनी अंगों की सुरक्षा करना, ये इसके प्रमुख काम है। तो प्रकाश संश्लेषण करना और अंदरूनी अंगों की सुरक्षा करना, ये बाह्य दल का काम हो गया। तो जो आपको ये बाहर की तरफ दिख रहे हैं ये हरे रंग के रहते हैं और ये कहलाते हैं आपके बाह्य दल। क्या कहलाएंगे? बाह्य दल। इनकी संख्या अलग-अलग रहती है, अलग-अलग कुलों के अंदर, अलग-अलग कुलों के पादपों के अंदर। ये दूसरे जो आप देख रहे हो ये बड़े, ये कलर्ड होते हैं, किसी में पीले होते हैं, किसी में लाल होते हैं, किसी में नीले होते हैं। तो इनको हम कहते हैं दल। इनको क्या कह देंगे? दल। जैसे ये सिंगल दिख रहा है तो इसको हम कह देंगे दल। दल को हम अंग्रेजी में कहते हैं पीटल। क्या कहेंगे? पीटल। और सभी दलों को मिलाकर, सब दलों को मिलाकर इनको जैसे भाई दल पुंज कहा था तो इनको भी हम कह देंगे दलपुंज। क्या कह देंगे? दलपुंज। दलपुंज को हम अंग्रेजी में कैसे लिखेंगे? कोरोला। कोरोला इस तरह से लिखते हैं। हमने इसको ग्यारहवीं में पढ़ा था, इसको हमने सी से रिप्रेजेंट किया था। पुष्प सूत्र में हमने इसको सी से लिखा था। तो जो कलर्ड होते हैं, रंगीन होते हैं, ये हमेशा रंगीन होते हैं। कैसे होते हैं? रंगीन। जैसे ये लाल हो सकते हैं, ये पीले भी हो सकते हैं, ये नीले भी हो सकते हैं और ये डिफरेंट कलर के भी हो सकते हैं। तो इनका मुख्य कार्य हो जाता है कीटों को आकर्षित करना।
कीटों को आकर्षित करना मतलब ये पुष्प को एक आकर्षण रंग देते हैं ताकि कीट आकर्षित होकर पुष्प की तरफ आएंगे तो यहाँ पर बैठेंगे तो परागण की क्रिया संपन्न होगी, निषेचन की क्रिया में मदद मिलेंगी। तो कीटों को आकर्षित करने के लिए, ये हमारे आकर्षण के लिए नहीं है, ये कीटों को आकर्षित करने के लिए, पुष्प को एक आकर्षक रंग देने के लिए इनमें कलर आया है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा कीटों को अपनी ओर आकर्षित कर सके और परागण की क्रिया को संपन्न करा सके। तो ये कलर, कलर वाले जो रंगीन होते हैं वो दल होते हैं। जैसे गुलाब में आप देखते हो तो लाल होते हैं, सरसों में पीले होते हैं। अभी आपको एक फूल और दिखाएंगे, उसमें भी ये आपके पीले रंग के रहेंगे। ये तो थे आपके बाह्य, जो bahiye dal और दल, हालांकि ये फिर बाद में धीरे धीरे गिर जाते हैं। तो ये दोनों सहायक चक्र कहलाते हैं। ये दोनों क्या कहलाएंगे? सहायक चक्र या सहायक अंग कहलाते हैं। इनका जनन में डायरेक्ट कोई रोल नहीं है। अब आते हैं अपन दूसरे, जो तीसरा अंग है वो देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण। ये आपको जो दिख रहा है इसको हम कहेंगे पुंकेसर। इसको क्या कहेंगे? पुंकेसर। देखिए पुंकेसर, और पुंकेसर को हम वैसे अंग्रेजी में इसको स्टेमन लिखते हैं। स्टेमन क्या लिखेंगे? स्टेमन। और सभी पुंकेसरों को मिलाकर हम क्या कहते हैं? पुमंग कहते हैं। ध्यान रखिएगा, एक सदस्य को तो हम पुंकेसर कहेंगे और सब पुंकेसरों को मिलाकर क्या कहेंगे? पुमंग कहेंगे, जिसको अपन बोलते हैं एंड्रोई, एंड्रोइसियम। और हमने इसको पुष्प चित्र सूत्र में चित्र में किससे प्रेजेंट करते हैं? ऐसे इसको अपन दिखाते हैं। तो ये जो पुंकेसर होते हैं ये सिंगल, सभी पुंकेसरों को मिलाकर अपन पुमंग कहते हैं। पुमंग का एक सदस्य क्या कहलाता है? पुंकेसर कहलाता है। ये जो पुंकेसर होता है ये पौधे का नर भाग होता है, नर भाग होता है। देखिए अब इसमें क्या क्या होता है तो वो भी अपन पढ़ेंगे। अगर इसको अपन देखें ढंग से तो इसके इस तरह से इसके मुख्यतः दो भाग होते हैं, कई किताबों में तीन भी लिखा होता है। जैसे ये तो इसके जो गुंडनुमा है इसको अपन कहेंगे परागकोश, और ये जो नीचे का जो तंतुनुमा संरचना है इसको बोलेंगे अपन पुतंतु, यानी पुंकेसर का तंतु जो इसको ऊपर तक लेके जाता है। परागकोश को हम laghubijanu Dhani भी कह सकते हैं, laghubijanu Dhani भी कह सकते हैं। जो laghubijanu Dhani है तो इसमें क्या बनेंगे? इसमें लघु बीजाणु बन, बनेंगे जो इसके अंदर भरे हुए रहेंगे इस परागकोश के laghubijanu Dhani के अंदर। इसके अलावा इसका एक ही भाग और होता है जहाँ पर ये परागकोश और पुतंतु जुड़ते हैं, उस पार्ट को बोलते हैं योजी। क्या कहेंगे? योजी। तो कुछ किताबों में इसके तीन भाग लिखे होते हैं और कुछ किताबों में इसके दो भाग जैसे परागकोश और पुतंतु लिखे होते हैं, और कुछ किताबों में इसके तीन पार्ट भी लिखे होते हैं। तो तीन दोनों ही इसमें सही होता है। तो ये नर भाग होता है पुंकेसर, जिस, जिसके अंदर नरयुग्मक बनेंगे, सभी पुंकेसरों को मिलाकर हम क्या कहते हैं? पुमंग कहते हैं।
इसके अपन तीन भाग ले रहे हैं इसको। हालांकि ये जो पुंकेसर है, ये देखिए, ये, ये पूरा क्या कहलाता है, पुंकेसर। इस पुंकेसर को एक नाम और देते हैं अपन। इस पुंकेसर जो है इसको हम एक लघु बीजाणु पर्ण भी कहते हैं, लघु बीजाणु पर्ण। मतलब ये जो पुंकेसर है ये एक पत्ती का रूपांतरण ही है। पहले एक छोटी पत्ती थी उसका रूपांतरण है, इस कारण इसको हम क्या कह रहे हैं, एक laghubijanu पर्ण कह रहे हैं। ये देखिए थोड़ा सा ये बड़ा है, जायांग का जो ये अंडप है इसको अपन गुरु बीजाणु पर्ण कहेंगे। तो पुंकेसर को हम क्या कह देंगे, laghubijanu पर्ण कह देंगे, जिस पर laghubijanu Dhani, ये एक laghubijanu पर्ण है। ये चित्र किसका है, इसको हम कह रहे हैं पुंकेसर, या इसको हम क्या कह देंगे, लघु बीजाणु पर्ण। इसको थोड़ा समझिएगा आप, laghubijanu पर्ण है, ये पर्ण का ही तो रूपांतरण है। इस पर एक laghubijanu Dhani लगी हुई है जिसको अपन क्या कह रहे हैं, परागकोश या laghubijanu Dhani. और इस laghubijanu Dhani में क्या बन जाएंगे, लघु बीजाणु बनेंगे गोल गोल, जो इसके अंदर भरे हुए रहेंगे। तो ये इसका तीसरा महत्वपूर्ण अंग हो गया पुंकेसर। तो सभी पुंकेसरों क्या कह रहे हैं, मिलाकर पुमंग, पुमंग को अपने एंड्रोइसियम में ऐसे प्रेजेंट करेंगे। और सबसे अंदरूनी पार्ट जो है, ये जो आपको दिख रहा है ये कहलाता है जायांग। तो देखिए ये जायांग है, ये जो अंदर वाला पूरा ये पोर्शन है इस स्त्री भाग, इसको अपन जायांग कहते हैं। अब जायांग के, जायांग में होता है कि पूरे जो स्त्री अंग है उसको पूरे को अपन जायांग बोलेंगे। हालांकि इसके भी अब अलग-अलग हो गए। इसका एक सदस्य है वो क्या कहलाएगा, वो अंडप कहलाएगा। क्या कहलाएगा, अंडप। तो इसका जो अंदरूनी पार्ट है उसको हम कहेंगे जायांग, जिसको अपन गाइनोइसियम कहेंगे। और इसको अपन किससे प्रेजेंट कर रहे थे, जी से। देखिए जायांग का एक सदस्य क्या कहलाएगा, अंडप कहलाएगा। इसको अपन कार्पल भी कहेंगे, कार्पल। जायांग का एक सदस्य अंडप कहलाएगा और इस अंडप को हम गुरु बीजाणु पर्ण भी कहेंगे, गुरु बीजाणु पर्ण भी कहेंगे। देखिए तो इसको आपको थोड़ा सा अलग बना के बता रहे हैं। देखो ये जैसे अपना एक जायांग है, अब इसमें जायांग में ये एक ही सदस्य है। अब हो सकता है इसके इस जैसा एक और हो इसके, और इधर भी एक और हो, तो उन सबको मिलाकर अपन जायांग ही कहेंगे। लेकिन जायांग का एक सदस्य क्या कहलाएगा, अंडप कहलाएगा। तो ये एक अंडप है, ये जो चित्र है ये किसका है, एक अंडप का है। अब इसके तीन पार्ट होंगे। देखो ये सबसे उस जो ऊपरी भाग है इसको अपन बोलेंगे वर्तिकाग्र। क्या कहेंगे इसको, वर्तिकाग्र कहेंगे अपन। जो सबसे ऊपर आपको दिख रहा है इसको स्टिग्मा या वर्तिकाग्र बोलेंगे, स्टिग्मा या वर्तिकाग्र। और इसको बोलेंगे स्टाइल या वर्तिका, स्टाइल, जो नलिकानुमा भाग है। और जो ये फूला हुआ भाग दिख रहा है आपको, इस फूले हुए भाग को हम कहेंगे अंडाशय।
और इसको अपन कहेंगे ओवरी अंग्रेजी के अंदर। कहने का मतलब है अंडप, एक अंडप के तीन भाग होते हैं। एक अंडप के कितने भाग होते हैं? तीन भाग। कौन कौन से? वर्तिकाग्र, वर्तिका और अंडाशय। अब इस ये अंडाशय सबसे महत्वपूर्ण है। इसके अंदर आपको ये अंडाशय जो है, अब अपन अंडप को क्या कह रहे हैं? एक अंडप को क्या कह रहे हैं हम? गुरु बीजाणु पर्ण कह रहे हैं। इस अंडप को क्या कह रहे हैं हम? गुरु बीजाणु पर्ण कह रहे हैं। अब इस गुरु बीजाणु पर्ण पर एक गुरु बीजाणु धानी लगी रहेगी और वो गुरु बीजाणु धानी होती है इसके अंडाशय के अंदर। तो इसके अंदर एक गुरु बीजाणु धानी लटकी हुई रहती है इस तरह से। इसके अंदर अंड कोशिका होगी, बाई और इसके अलावा भी कुछ कोशिका होगी। तो इसके अंदर पाए जाते हैं बीजांड। अंडाशय के अंदर क्या मिलेंगे? बीजांड। इस बीजांड को हम कहेंगे गुरु बीजाणु धानी, ये ध्यान रखिएगा। तो ये सारी बातें हैं, ये सारे शब्द आपके आगे इस पाठ में आने वाले हैं। तो ये जो मादा जननांग है, ये एक अंडप जायांग जो मादा जननांग है पुष्प का, उसके एक सदस्य को हम अंडप कह रहे हैं और अंडप को हम गुरु बीजाणु पर्ण कह रहे हैं। अब जैसे एक चीज़, जैसे ये इस तरह से है, ये एक आपका एक अंडप हो गया, फिर ये दूसरा अंडप हो गया, ये तीसरा अंडप हो गया, ये आपस में अलग अलग है, जुड़े हुए नहीं है, ये चौथा अंडप हो गया। तो ये सारे जायांग ही कहलाएंगे, लेकिन इसमें एक अंडप, दो अंडप, तीन अंडप, चार अंडप, चार अंडप है, तो ये सब अलग अलग हैं। तो ये पूरा एक जायांग ही है, लेकिन इसके एक सदस्य को हम क्या कहेंगे? एक अंडप। अब इसमें अंडपों की संख्या एक भी हो सकती है, तो दो भी हो सकती है, तो तीन भी हो सकती है, तो चार भी हो सकती है, तो पाँच भी हो सकती है। जैसी जैसी संख्या उसका वैसा है नाम। एक होगा तो एक अंडपी, दो होगा तो दो अंडपी, तीन होगा तो त्रिअंडपी, चार होगा तो चतुर्अंडपी, पाँच होगा तो पंचअंडपी। अगर ये जुड़े हुए होते हैं तो संयुक्त अंडपी कह देंगे, अगर ये अलग अलग होते हैं तो वियुक्तांडपी कह देते हैं। तो आप अपन को तो एक सदस्य लेना है कि एक सदस्य है ये एक अंडप, इसके अंदर गुरु, ये एक, एक अंडप क्या कहलाएगा? गुरु बीजाणु पर्ण, और उसके अंदर एक धानी लटकी हुई रहेगी जिसको अपन कहेंगे बीजांड या गुरु बीजाणु धानी। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, तो ये बा अपन यही पढ़ने वाले हैं। तो जैसे अपने परागकोश पढ़े थे ऊपर पुंकेसर, तो पुंकेसर में अपन मुख्य चीज़ चूँकि नर और मादा जननांग पढ़ने वाले हैं, तो ये यहाँ से ये जो परागकोश है laghubijanu Dhani, इसकी अपन यहाँ पर इसका काट काट के देखेंगे कि ये किस तरह से दिखाई देती है, तो इसकी संरचना पढ़ेंगे और उसी तरह से अपन अंडाशय के जो बीजांड है उसकी संरचना को पढ़ने वाले हैं। तो ये पुष्प के अंदर अगर अपन देखें तो मुख्यतः चार अंग हुए इसके। कितने अंग हुए? चार अंग। पहला कौन सा हुआ? बाह्य दल पुंज, सबसे बाहर की तरफ। दूसरा हुआ इसके ठीक अंदर की तरफ दलपुंज, तीसरा हुआ पुमंग और चौथा हुआ जायांग।
अब देखिए इनके एक एक सदस्य को अपन क्या कहते हैं, लिखते हैं। इसका एक सदस्य क्या कहलाता है, इसके एक सदस्य को क्या कहते हैं, बाह्यदल। इसके एक सदस्य को क्या कहेंगे, दल। पुमंग के एक सदस्य को क्या कहेंगे, पुंकेसर। और इसके एक सदस्य को क्या कहेंगे, अंडप। तो इस तरह से अपन इसको नाम लिखते हैं कि इसके एक एक सदस्य को क्या कहते हैं। ये दोनों जो होते हैं बाह्यदल और दलपुंज, इनको अपन सहायक अंग कहते हैं, सहायक अंग। और ये जो दोनों होते हैं ये आवश्यक अंग कहलाते हैं, नेसेसरी है ये, इनके बिना तो जनन होगा ही नहीं। जैसे ही निषेचन होता है बाह्यदल और दलपुंज गिर जाते हैं, इनका जनन में डायरेक्ट कोई रोल नहीं है। जबकि इन दोनों के बिना जनन संभव नहीं होता। ये दोनों तो होने ही होने चाहिए, पुमंग और जायांग जो दो दोनों पार्ट है। तो आज के इस वीडियो में हमने केवल पुष्प की संरचना देखी है कि पुष्प हमारे कौन कौन से भाग होते हैं और उनको क्या क्या कहते हैं। तो आपके समझ आ गया होगा कि नर भाग को हम पुमंग कहते हैं और पुमंग का एक सदस्य पुंकेसर कहलाता है, और पुंकेसर को अपन लघु बीजाणु पर्ण भी कह रहे हैं। पुंकेसर को हम क्या कह रहे हैं, laghubijanu पर्ण भी कह रहे हैं। और laghubijanu पर्ण जो है उस पर laghubijanu Dhani यानी परागकोश होते हैं। उसी तरह से गुरु बीजाणु पर्ण होते हैं अंडप पर, गुरु बीजाणु पर्ण पर बीजांड गुरु बीजाणु धानी लगे रहते हैं। तो चलिए आपको एक पुष्प दिखाते हैं। देखो ये पुष्प है अपने पास, एक कुकुरबिटेसी कुल का पुष्प है। तो इसके बाहर की तरफ आपको ये हरे रंग के दिखाई दे रहे हैं, ये देखिए ये जो हरे रंग के जुड़े हुए हैं आपस के अंदर, ये वन टू थ्री और फोर, मतलब चार इसके अंदर बाह्यदल है। और आपको ये पीले कलर के आपको दिख रहे हैं, ये है हमारे दल। तो एक एक सदस्य को अपन क्या कहेंगे, दल, और इन सबको मिलाकर क्या कह रहे हैं, दलपुंज कह रहे हैं। इसी तरह से एक ये जो बाह्यदल है इसको तो अपन बाह्यदल कह रहे हैं, और सबको मिलाकर क्या कह रहे हैं, बाह्यदल। ये देखिए हरे दिख रहे हैं आपको। ये तो ये इनका प्रमुख काम होता है प्रकाश संश्लेषण और अंदरूनी अंगों की सुरक्षा करना। और ये जो ये कलर होते हैं ये सुगंधित होते हैं, इनमें आकर्षक रंग होता है, तो कीट इससे आकर्षित होकर बैठेंगे। और ये जो आप देख रहे हो ये है पुष्प वृंत, जो ये टहनी से जुड़ा हुआ था, और पुष्प वृंत का जो ऊपरी भाग फैला हुआ है ये भाग कहलाएगा इसका पुष्पासन। तो अब इसके अंदर की तरफ चलते हैं। अब चूँकि कुकुरबिटेसी के कुल के अंदर दो प्रकार के पुष्प होते हैं, एक, एक, एक तो नर होता है एक मादा होती है। तो ये देखिए नर पुष्प है, एक लिंगी पुष्प होता है, तो इसके अंदर केवल पुंकेसर मिलेंगे, इसमें कभी फल नहीं बनेगा। तो ये जो आप देख रहे हो ये इसके पुंकेसर हैं। तो ये इन सभी पुंकेसरों को अपन मिलाकर क्या कहेंगे, पुमंग। तो देखिए एक दो इसके अपन देखते हैं हटा के, ये इसके जैसे आपको पुंकेसर दिख जाएंगे। ये इसके ये इसके पुंकेसर है। अब इसमें ये जो आपको ऊपर की तरफ दानी दिख रही है, ये है इसके परागकोश, ये इसके क्या है, परागकोश। और ये जो इसका तंतु सा दिख रहा है ये पुतंतु है, इस परागकोश के अंदर ही परागकण बनेंगे। तो ये एकलिंगी पुष्प है। आपको पढ़ाया था कि कुकुरबिटेसी कुल के पादपों में एक ही पौधे पर दो अलग अलग तरह के पुष्प होते हैं, एक तो नर होगा और एक मादा होगी। तो ये नर पुष्प है, मादा होती तो इसके अंदर अंडाशय प्रेजेंट होता, यानी जायांग प्रेजेंट होता और उसके अंदर बीजांड रहते हैं। तो ये नर पुष्प है। तो अपन को इसको आपको जो ये प्रमुख भाग होते हैं ये आपको दिखाने के लिए ये बताया गया है। तो आज के वीडियो में हमने केवल पुष्प की संरचना को समझा है और नेक्स्ट में अपन लेंगे जो हमारा punkesar है, नरजनन भाग है पुष्प का, उसको अपन पढ़ने वाले हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में अपन पढ़ेंगे इसको। आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। देख लीजिए आप इसको एक बार।